नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में अब इमरजेंसी होने पर एक फोन कॉल पर तत्काल पुलिस, एंबुलेंस और दमकल की सुविधा मिलेगी। राज्य में अब 100 के साथ डायल 112 करने पर तुरंत सहायता मिलेगी। राज्य सरकार ने बड़ी पहल करते हुए 18 दिसंबर से इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट सिस्टम अर्थात डायल 112 को शुरू करने का निर्णय लिया है। फिलहाल ये सेवा संभागीय मुख्यालयों पर शुरू की जाएगी। प्रदेश में आपदा में फंसे लोगों को अब पुलिस सहायता के लिए 100, फायर के लिए 101 और एम्बुलेंस के लिए 102 या 108 डायल करने के बजाय सिर्फ 112 पर ही कॉल करना होगा। कोटा के जेके लोन चिकित्सालय में शिशुओं की मृत्यु के मामले की जांच करने के लिए चिकित्सा मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने मेडिकल हेल्थ कमिश्नर के सुपरविजन में चार सदस्यीय जांच कमेटी का गठन किया है। ये टीम अब कोटा जाकर शिशुओं की मौत को लेकर आ रही खबरों की पड़ताल करेगी और तीन दिन में अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। इस संबंध में चिकित्सा शिक्षा वैभव गलरिया ने शुक्रवार को आदेश जारी किए। राजस्थान में मोटर व्हीकल एक्ट लागू होने और बिना लाइसेंस वाहन चलाने पर भारी जुर्माना लागू होने के बाद ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने वालों की संख्या काफी बढ़ी है। जुलाई से नवंबर तक पिछले पांच माह में छब्बीस हजार से अधिक लोगों ने लाइसेंस बनवाए हैं। प्रादेशिक परिवहन कार्यालय ने इस अवधि के आंकड़े जारी किए, उसमें ये स्थिति सामने आई है। वर्ष 2018 में जुलाई से नवंबर तक बारह हजार पाँच सौ अठहत्तर लोगों ने स्थायी लाइसेंस बनवाए। वर्ष 2020 में इस अवधि में छब्बीस हजार नौ सौ पिछहत्तर लाइसेंस बने हैं। प्रदेश भर में 14 दिसंबर को धरना प्रदर्शन कर कृषि कानूनों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति की बैठक में यह निर्णय लिया गया है। बैठक में समिति के पदाधिकारियों ने भाजपा नेताओं पर भी कृषि कानूनों को भ्रम फैलाने का आरोप लगाया और कहा कि प्रदेश के भाजपा नेताओं के घर पहुंचकर इस संबंध में उनसे जनता को भ्रमित न करने की अपील की जाएगी। संगठन ने भाजपा नेताओं के घरों का घेराव करने का आह्वान भी किया है। कोरोना वैश्विक महामारी में जहां एक तरफ वर्क फ्रॉम होम का कल्चर कॉर्पोरेट जगत में तेजी से अपनी पकड़ मजबूत करता जा रहा है, वहीं अब सरकारी विभागों में भी तस्वीर धीरे-धीरे ही सही लेकिन बदलने जरूर लगी है। राज्य बीमा विभाग प्रदेश सरकार के लगभग सात लाख सरकारी कर्मचारियों के लिए सामाजिक सुरक्षा मुहैया कराने का कार्य मुस्तैदी के साथ कर रहा है। कर्मचारियों की ये फौज राज्य सरकार की रीढ़ की हड्डी के रूप में कार्य कर रहे हैं। दिसंबर के दस दिन गुजर गए, दिन रात का पारा लुढ़कने का नाम ही नहीं ले रहा है। ऐसे में कड़ाके की सर्दी तो दूर, हल्की ठंड भी नहीं महसूस हो रही। इससे पहले मौसम विशेषज्ञों ने दावा किया था कि ला नीना के प्रभाव के चलते इस बार जोरदार सर्दी पड़ेगी, लेकिन एंटी साइक्लोन सिस्टम उत्तर से आने वाली ठंडी हवाओं को आगे बढ़ने से रोक रहा है। ऐसे में पश्चिमी विक्षोभ भी पूरी तरह सक्रिय नहीं हो पा रहे हैं। बांसवाड़ा जिले के नोगामा में गुरुवार सुबह दर्दनाक हादसा हो गया। स्कूटी से स्कूल जा रही एक टीचर पर 11 केवी की बिजली की लाइन गिर गई। इससे स्कूटी जलकर खाक हो गई और टीचर की मौके पर ही मौत हो गई। मौके पर मौजूद लोगों ने बताया कि हादसा सुबह करीब 10 बजे हुआ। टीचर नीलम, जो कि 25 साल की थी, पाटीदार नदी के करीब से गुजर रही थी, तभी ऊपर से गिरा बिजली का तार स्कूटी से आकर चिपक गया। घटना से कुछ देर पहले ही इलाके में बारिश हुई थी।
जयपुर में रहने वाले पति पत्नी की निजी फोटो को सोशल मीडिया से चुराने के बाद शरारती तत्व ने अन्य युवतियों की अश्लील फोटो के साथ एडिट कर वायरल कर दिया। इस दंपति के फोटो पर भद्दे कमेंट और पति का मोबाइल नंबर भी लिख दिया। सोशल मीडिया पर यह अश्लील फोटो वायरल होने के बाद जब पीड़ित व्यक्ति को भद्दे फोन आने लगे, तब उन्हें वारदात का पता चला। इसके बाद पति ने सिंधी कैंप थाने पहुंचकर मुकदमा दर्ज करवाया। पुलिस ने आईटी एक्ट में रिपोर्ट दर्ज कर अनुसंधान शुरू कर दिया है। जयपुर सहित पूरे प्रदेश में कोरोना से संक्रमित व्यक्ति के घर के बाहर अब मेडिकल टीम या अन्य किसी विभाग की टीम की ओर से कोई पोस्टर या स्टीकर नहीं चिपकाया जाएगा। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग ने इस संदर्भ में आज आदेश जारी किए हैं। यह आदेश सुप्रीम कोर्ट की ओर से जारी किए गए आदेशों की पालना में जारी किए गए हैं। सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा के विद्यार्थियों के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया है। इस नोटिफिकेशन में बोर्ड ने कहा है कि सोशल मीडिया पर दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षाओं और प्रैक्टिकल की तारीखों को लेकर जो डेट शीट वायरल हो रही है वो पूरी तरह से फर्जी है। बोर्ड द्वारा जल्द ही परीक्षा और प्रैक्टिकल की तारीखें जारी की जाएंगी। इसके लिए अपडेट आधिकारिक वेबसाइट पर देखते रहें। ऐसे में सोशल मीडिया पर प्रसारित हो रही भ्रामक सूचनाओं पर ध्यान न दें। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने आरएएस एवं अधीनस्थ सेवाएं संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा सीधी भर्ती 2018 की मुख्य परीक्षा के सभी विषयों में उपस्थित डिपार्टमेंटल कैटेगरी और पूर्व सैनिकों से पात्रता संबंधित दस्तावेज मांगे हैं। अभ्यर्थी 15 दिसंबर तक व्यक्ति अथवा ऑनलाइन माध्यम से पात्रता संबंधित प्रार्थना पत्र प्रस्तुत कर सकेंगे। आरएएस एवं अधीनस्थ सेवाएं 2018 की मुख्य परीक्षा के सभी विषयों में उपस्थित डिपार्टमेंटल कैटेगरी के अभ्यर्थियों से पात्रता संबंधित दस्तावेज मांगे हैं। घूसकांड में फंसे अजमेर स्थित महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय के निलंबित कुलपति रामपाल सिंह को बर्खास्त कर दिया गया है। उसकी बर्खास्तगी के आदेश विश्वविद्यालय के कुलाधिपति राज्यपाल कलराज मिश्र ने 9 दिसंबर को जारी किए। बर्खास्तगी तत्काल प्रभाव से लागू मानी जाएगी। इसी के साथ अब विश्वविद्यालय के लिए नया कुलपति तलाशने का रास्ता खुलने के साथ ही प्रक्रिया भी शीघ्र ही शुरू होने की उम्मीद है। बीते 7 सितंबर को एसीबी ने रामपाल सिंह, उसके दलाल रणजीत और निजी कॉलेज प्रतिनिधि महिपाल सिंह को दो लाख बीस हजार रुपए की रिश्वत के साथ गिरफ्तार किया था। राजस्थान के 12 जिलों की 50 नगर निकायों, तिरालीस नगर पालिका और 7 नगर परिषद में सदस्य पदों के लिए वोटिंग जारी है। वोटिंग को लेकर मतदाताओं में जोश है। दिव्यांग हो चाहे दूल्हा दुल्हन, सभी उम्र और वर्ग के लोगों में मतदान के प्रति उत्साह देखने को मिला। शुक्रवार को तिरालीस नगर पालिका और 7 नगर परिषदों के 1775 वार्डों के लिए वोट डाले जा रहे हैं। 2622 मतदान केंद्रों पर कुल चौदह लाख बत्तीस हजार दो सौ तैंतीस मतदाता हैं, जिनमें से सात लाख छियालीस हजार छह सौ तिरसठ पुरुष, छह लाख पचासी हजार पाँच सौ बयालीस महिला और 28 अन्य मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल करेंगे। गौरतलब है कि सदस्य पद के लिए सात हजार दो सौ उनचास उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं।
कोरोना संक्रमण से होने वाली मौतों और पॉजिटिव केसों की संख्या को बढ़ने से रोकने के लिए राज्य में हेल्थ प्रोटोकॉल की सख्ती से पालना करवाने पर फोकस करने के निर्देश अधिकारियों को दिए गए हैं, ताकि कोरोना केसों की संख्या को कम किया जा सके। पहले शुरुआत में कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए भीलवाड़ा मॉडल के जरिए प्रयास किए गए। वहीं अब हेल्थ प्रोटोकॉल की सख्ती से पालना करवाकर और लोगों को ज्यादा से ज्यादा जागरूक करके कोरोना केसों को नियंत्रित करने की कोशिश जारी है। राजस्थान के पुलिस मुख्यालय और सीएमओ तक लगातार पुलिस की सुनवाई न करने और घूस लेने की शिकायतें मिलने पर डीजीपी एमएल लाठर ने डिकॉय ऑपरेशन चलाने के लिए निर्देश दिए हैं। इसके बाद जयपुर सहित चौदह जिलों में डिकॉय किया गया। इनमें विजिलेंस शाखा के एडीजी बीजू जॉर्ज जोसेफ के सुपरविजन में 22 टीमों ने एक साथ जिलों में पुलिस पर निगरानी रखी। इस डिकॉय ऑपरेशन में जयपुर में कई जगहों पर पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़े हो गए। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।